नमस्कार दोस्तों, मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAY FANTASY में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं आज का दिन का पहला मुकाबला जो कि जर्सी वोमेन और स्पेन वोमेन के बीच में खेला जाना है। और इसका एक मैच अभी निकला था भाई, आ, आज ही था और इसमें हम लोगों ने क्लीन स्वीप किया था। सारे स्क्रीनशॉट पड़े हुए हैं हमारे टेलीग्राम पे, जा करके आप चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो चलो इसके मैच के बारे में हम लोग डिटेल से बात करते हैं। इससे पहले मैं बता दूं दोस्तों कि मैंने पहले से बहुत सारे वीडियो अपलोडेड कर रखा है, जैसे कि बायजू के सी चैंपियनशिप का दोनों वीडियो, एक तो ये हो गया और दूसरा इसी का एक और मैच है ये वाला, ठीक है। तो दोनों का वीडियो मैंने अपलोडेड कर रखा है और नेपाल जिम्बाब्वे का भी वीडियो मैंने अपलोडेड कर रखा है। और जो चौथा वीडियो ये आने वाला है ये है जर्सी वोमेन और स्पेन वोमेन का। तो इसी तरह के ढेर सारे वीडियो आपको मिलने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब वगैरह कर सकते हो, ठीक है, रोज़ाना, वरना आपकी मर्जी जैसा आपको अच्छा लगे बिल्कुल कर लेना, ठीक है। बाकी यहाँ से एक और मैचेज है ऑस्ट्रिया वोमेन जर्सी वोमेन का, इसका वीडियो मेरे इसी चैनल पर आपको देखने को मिल जाने वाला है। तो चलो इस मैच के ऊपर अभी फोकस करते हैं। पहले हम लोग स्टैट्स वगैरह डिस्कस करेंगे, उसके बाद फिर आकर के हम लोग dream11 का टीम क्रिएट करेंगे। इस मैच में आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना है, कौन से मेंबर वाले कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है, कब ज्वाइन करना है और स्मॉल लीग में कैसा कौन सा प्लेयर रहेगा, ग्रैंड लीग में कौन सा प्लेयर रहेगा, सारा कुछ मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो चलो अभी के लिए हम लोग चलते हैं स्टार्ट्स के ऊपर। फर्स्टली हम लोग जर्सी वोमेन के प्लेयर के बारे में डिटेल से बात करेंगे। थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग टीम है कंपेयर टू स्पेन वोमेन की टीम से, ठीक है। तो थोड़ा देख के चलोगे, ये सारे प्लेयर आपको खेलते हुए दिख जाएंगे विथ बैटिंग ऑर्डर, थोड़ा ध्यान में रख के चलोगे, ठीक है। चलो इनके प्लेयर के स्टैट्स वगैरह देख लेते हैं। रोज़ा हिल खेल नहीं रही है तो इनके बारे में बात नहीं करेंगे, अगर खेलेगी तो अपने टीम के कंफर्म भी करेगी, कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी खासी चॉइसेस भी रहेगी। फ्लोरी कॉपेली हैं, पाँचवें पोजीशन में बैटिंग कर रही हैं, जीरो रन बनाए हैं, उससे पहले उनचालीस रन जीरो विकेट है। ज़्यादातर आपको बॉलिंग नहीं करती हुई दिखेंगी, ज़्यादातर आपको बैटिंग से ही पॉइंट देती हुई दिखेंगी, ठीक है, तो देख के चलोगे। उसके बाद है इरिन डफी, चार ओवर की कंप्लीट बॉलिंग डाल रही है बंदी, एक विकेट मिला था लास्ट वाले मैचेज में, तो थोड़ा देख के चलोगे, अपने टीम में रोटेट कर लोगे। क्लोए ग्रीचन है, आपके लिए देखोगे तो सर इनका बहुत रिसेंटली रिकॉर्ड बहुत तगड़ा वाला है, चौथे पोजीशन पे आते हैं बैटिंग कर रहे हैं और इससे पहले इनका रिकॉर्ड भी बहुत तगड़ा वाला है, एक विकेट तीन विकेट एक बारह रन एक विकेट। देखो यार बहुत सारे मैंने स्टैट्स निकाल के, बहुत सारी मेहनत लगती है, बहुत सारे इनके पीछे रीज़न होता है। तो भाई मैं आप देखो यहाँ रात के यार डेढ़ बज रहे हैं यार, आप यहाँ से देख सकते हो, और मैं आपके लिए बैठ के मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा आप भी थोड़े से कुछ नहीं करना है आपको, एक छोटा सा लाइक करना है, ठीक है, लाइक वगैरह करना है और वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना है, ठीक है। तो और थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है सब चीज़ से, तो थोड़ा सा सपोर्ट किया करो। चार्ली मैंस है, उनचालीस रन इनका, सेकंड पोजीशन में बैटिंग करते हुए अच्छा खासी परफॉर्मेंस करते हुए दिख जाएगी ये, तो अपनी टीम में ट्राई कर लेना। उसके बाद ये मारिया डेरोचा आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेगी, एवरेज पिक है, देख के चलोगे, अगर आपके टीम में जगह बन पाता है तो इनको बिल्कुल रोटेट करोगे। लिली गिरी को तो ड्रॉप करना ही नहीं, करना ही नहीं है, because आपको अच्छी खासी परफॉर्मेंस करते हुए दिख जाएगी ये बंदी, बॉलिंग नहीं डाल रही है बट आपको बैटिंग अच्छी खासी करती हुई दिख जाएगी, ठीक है। उसके बाद मियाँ करें, इनसे तो अभी भाई लास्ट के पाँच मैचेज में ना पॉइंट, मतलब बैटिंग बॉलिंग कुछ करा ही नहीं जा रहा है, तो इनके बारे में बात नहीं करेंगे। जॉर्जिया मैलेट हैं, अच्छी खासी परफॉर्मेंस करते हुए दिख जाएगी बंदी, विकेटलेस कभी कभी ही जाती है, तो देख के चलोगे, अपने टीम में रोटेट कर लोगे। रिसेंटली रिकॉर्ड इनके जितने भी हैं सारे मैंने यहाँ पर लिख रखे हैं। ओलिविया स्मिथ ग्रेस विदरॉल खेल नहीं रहे हैं तो इनके बारे में बात नहीं करेंगे। ट्रिनिटी स्मिथ लास्ट वाले मैच में दो ओवर बॉलिंग करके एक विकेट निकाली तो देखते चलोगे। इरिन को चार ओवर में एक विकेट है इनका। तो भाई साहब ये सारे बॉलर आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बन जाएंगे। इनके सारे प्लेयर मैंने सारा, सारा कुछ समझा दिया है, I hope आप समझ गए होंगे कि किस प्लेयर को कब और कैसे आपको रोटेट करना है। यहाँ से मैं बात करूँगा कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है, इन्फॉर्मेटिव लग रहा है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके जुड़ जाना, ताकि जब मैं वीडियो डालूँ फर्स्ट इंप्रेशन में आपको हमारी वीडियो मिल जाए। ठीक है, इसी तरह के तीन से चार वीडियो मैं रोज़ाना इसी चैनल पे आपको प्रोवाइड कराता हूँ। तो चलो एक जो स्पेन वोमेन की टीम है इनके बारे में भी जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं। लास्ट वाले मैच ये टीम हार क्या रही है, इनके देखो इनके प्लेयर के बारे में डिटेल से जानने से पहले इनके टीम के बारे में जान लो कि लास्ट वाले मैच हारी है और ये थोड़ी सी वीक टीम है कंपेयर टू जर्सी वोमेन की टीम से, और इस मैच को भी मुझे लग रहा है कि जर्सी वोमेन की टीम आराम से विन कर जाएगी। तो देख के चलोगे इनके प्लेयर के थोड़ा सा मैं स्टैट्स वगैरह आपको दिखा दूँ, फिर हम लोग चलेंगे dream11 team के ऊपर। उस पर सैयद हैं, चार ओवर में यहाँ पर देखोगे तो चार ओवर में यहाँ पर एक विकेट है इनका, ओपनिंग करती हैं, देख के चलोगे तो आपके टीम में कंफर्म पिक होने चाहिए। उसके बाद है इल्स्पेथ फॉलर हैं, कैप्टन है इस टीम की, बैटिंग से ही आपको अच्छे खासे पॉइंट देती हुई दिख जाएंगी, तो आपके टीम में होने चाहिए। एमी ब्राउन कैरेरा हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे, एक तो थर्ड पोजीशन पे आती हैं प्लस बैटिंग करती हैं, आप पूरी कंप्लीट चार ओवर बॉलिंग भी डालती हैं, तो देख के चलोगे भले इनको विकेट नहीं मिला है लास्ट वाले मैच में, बट इस मैच में आपको विकेट मिलने के चांसेस इनके बहुत ज़्यादा हैं। एलिजा सलीम बैटिंग ऑर्डर नीचे है, कुछ खास परफॉर्मेंस भी नहीं है, ग्रैंड लीग में रोटेट करो। मुस्कान नसीब को ग्रैंड लीग में। जसप्रीत कौर हैं, तीन ओवर बॉलिंग डाल रही हैं, अच्छी खासी परफॉर्मेंस करते हुए दिख जाएंगे, तो देख के चलोगे अपने टीम में रोटेट करके चलोगे। सिमरनजीत कौर भी अच्छी खासी परफॉर्मेंस करते हुए दिख जाएंगे। रबिया मुश्ताक और यहाँ से तसीमा मिर्जा, मुझे कुछ खास नहीं लगा इनका रिकॉर्ड। जैनाब इकबाल और रबिया इकबाल, ये सारे प्लेयर को आपको ग्रैंड लीग में फोकस करना है। ठीक है, तो यहाँ से दोस्तों जो भी इंपॉर्टेंट प्लेयर थी ना, सारे के बारे में मैंने डिटेल्स आपको समझा दिया है। I hope आप समझ गए होंगे कि किस प्लेयर को कब और कैसे आपको रोटेट कर लेना है और किस प्लेयर जो भी इंपॉर्टेंट बनेंगी उसे आपको कैसे रोटेट करना है। तो यहाँ से देखो, यहाँ से जो भी इंपॉर्टेंट थी ना वो थी उसवा सैयद, एल्स्पेथ फॉलर और यहाँ से एमी ब्राउन केरेरा, जो कि तीन प्लेयर आपको मिल गई। और चौथी प्लेयर हैं जसप्रीत कौर और सिमरजीत कौर, चौथी और पांचवी प्लेयर। ठीक है, तो थोड़ा देख के चलोगे। तो दोस्तों यहाँ से मैंने दोनों टीमों के सारे प्लेयर के बारे में डिटेल्स आपको समझा दिया है। I hope आप समझ गए होंगे। मैं फिर से बोलना चाहूँगा, वीडियो बहुत मेहनत लगती है यार, लाइक वगैरह कर देना। चलो जल्दी से चलते हैं हम लोग dream11 team के ऊपर। तो चलो दोस्तों अब हम लोग स्मॉल लीग की टीम क्रिएट करते हैं। यहाँ से देखोगे तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे यहाँ से एलिजा फतीमा सलीम। इनके अलावा किसी और के बारे में सोचना ही मत, और ये भी कुछ खास प्लेयर है नहीं, ठीक है, बट मजबूरी में इनको लेना पड़ रहा है और इनके अलावा कोई और कोई खास प्लेयर है नहीं जिसे हम लोग रोटेट करें, तो आप इनके साथ जा सकते हो। बैटिंग सेक्शन पे उस्मा सैयद आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक, सीम माइल्स आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक, लिली ग्रीग आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक। आप यहाँ से एम डी रोचा हैं, आप इनके साथ भी जा सकते हो। ए कॉपली हैं, आप इनके साथ भी जा सकते हो, और ए ब्राउन कर हैं, आप इनके साथ भी जा सकते हो। तो मैं ये चार प्लेयर के साथ जा रहा हूँ, पाँच प्लेयर के साथ सॉरी, ठीक है। मैं अभी एम डी रोचा के साथ नहीं जा रहा हूँ, तो ये सारे प्लेयर मेरे लिए इंपॉर्टेंट हैं और मैं ये पांचों प्लेयर के साथ जाना ज़्यादा प्रीफर करूँगा। ऑलराउंडर सेक्शन पे आपके लिए जो हैं तो भाई यहाँ से जसप्रीत को ट्राई कर लो, बाकी यहाँ से रबिया इकबाल हैं, ये सारे प्लेयर मुझे कुछ खास लगा ही नहीं यार इनका रिकॉर्ड, ठीक है। तो यहाँ से कोई भी ऐसा प्लेयर नहीं है जिसे आपको अपने टीम में रोटेट करना है, तो मैं ऑलराउंडर सेक्शन पे एक प्लेयर को लेकर के चलूँगा।
बॉलिंग सेक्शन पे यहाँ से सी ग्रीचन है, ई फॉलर हैं, फिर इरिन डफी हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर, आप इनको बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करोगे। उसके बाद फिर यहाँ से आप ट्राई लेकर के चलोगे ई गॉस को, ठीक है। आप चाहो तो सिमरनजीत कौर के साथ भी जा सकते हो, बट मैं अभी के लिए इनके साथ ज़्यादा जाना प्रीफर करूँगा भाई साहब, ठीक है। और इसी हिसाब से ये हमारी टीम क्रिएट हो रही है और इस हिसाब से मेरी ये टीम है। कैप्टन वाइस कैप्टन अगर मैं बात करूँ तो देखो कैप्टन के चॉइसेस में आ, मैं अभी दूंगा सीधा सी ग्रीचन को, पहले बॉलिंग करेंगी तो, और वाइस कैप्टन मेरी जो रहने वाली है ना वो, वो यू सैयद को मैं कर सकता हूँ, या फिर मैं कर सकता हूँ किसी और को भी, और वो रहने वाली हैं एफ कॉपली को भी मैं कर सकता हूँ, या फिर सी माइल्स को कर सकता हूँ, या फिर लिली ग्रीक के साथ भी आप जा सकते हो, ठीक है। बट मैं अभी के लिए यू सैयद को कर रहा हूँ बिकॉज ये ओपनिंग बैटिंग कर रही हैं, प्लस चार ओवर बॉलिंग भी डाल रही हैं, तो देख के चलोगे। कैप्टन मेरी ये रहेंगी, वाइस कैप्टन मेरी ये रहेंगी अभी के लिए। ये अभी हमारी डेमो टीम है, मैं फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे ही देने वाला हूँ, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल नहीं भूलना। तो चलो दोस्तों, टेलीग्राम से कैसे जुड़ोगे, इस वीडियो के ठीक नीचे, ठीक है, ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा टेलीग्राम का लिंक, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा आपका नहीं लगने वाला है, तो डायरेक्टली आप जाकर के ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो चलो दोस्तों, हम लोग जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए मदर ट्रिक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए दोस्तों, जय हिंद।